कि आप लोगों में से अपर वर्ज पेरने तो फ्लीज निकाल के बैट करें अब कि आए अब करें हैं कि हैं आप सब उमीद करता हों काफी इच्छे होंगे घर पे होंगे शेफ होंगी जैसे कि आप सब पता है कि जे मेंस का एक्जाम कंड़र्ट होना था एक्जाम प्रॉसेस में हैं तो बहुत से सवाल आपके थे कि जे मेंस में क्या हुआ क्या कैसे सोसल डिस्टेंसिंग का फालो हुआ एक्जाम में भीड तो नहीं हुई तो कुछ एक न्यूज चैनल्स ने जो है इस पर पूरा coverage किया था तो उनकी update का अफ़े दिखाने वाला उक्ता दूँँ जैसे कि ये ANI एक news article है इसने बताया गया है जारखंड की बात करते हैं यहाँ पर जो centers थे वहाँ पर काफ़ी अच्छी facilities देखने को मिली हैं और students ने भी काफ़ी समझदारी का परिशे देते हुए social distancing के नेमों का पालान करते हुए यहाँ वने वो exam center पे एंटर किये हैं और वो exam को दे रहे हैं center पे thermal scanning से लेकर जो other process थे वो फिर काफ़ी अच्छी दंग से जो फालू किये गया हैं जिससे बच्चे काफ़ी हप़ी दिख रहे हैं अब आपको दिखाएं कुछ images जैसे कि आप देख रहे हैं कि काफ़ी अधिक मातरा में checking और जो पुछ था वो काफ़ी अच्छे दंग से हो रहा था social distancing के साथ में बच्चों को announce करना कि कैसे बैग रखना है कहाँ पर क्या करना है तो इन सब बातों को धामें तो exam को ये गहा है कि सफल दरीके से अभी तक जैसे कि जारखन से नहीं हुआ रही है वहाँ पर ये exam सही धंग से हुआ जा रहा है बाकि exam साम को clear हो जाएका क्या खिर क्या कुछ होना है और हर एक center पर सबी नेमों का एक explanation दिया गया है जैसे कि आप देख रहे हैं वहाँ पर आपको mass integer भी provide करिया जा रहा है तो ऐसा काफी कुछ जो है अच्छा दिख रहा है exam में अभी तक कोई business problem नहीं हुई है कुछ एक videos भी आपको दिखाने वाला हूँ फिर बात करते हैं कि आखिर क्या कुछ नया है अभी आप देख रहे हैं बिसकलि सपोर्टिंग स्टुडेंट्स जो है पियूस गोईल जो की डेलवे के minister है तो उन्होंने भी चैचीजों को बताया है कि वो बामबे में चीजों के arrange कर रहे है इसा कुछ कहना है फिलाल के लिए ये कहें कि एक्जाम अभी तक जो जे इमेंस का था फस्ट फेस का जो चल रहा है वो काफी अच्छे ढंग से रहा जो कुछ एक निज एटिकल से बता रहे है एक्चोल अबडेट होगी वो मैं आप बताऊंगा साम को क्या खिर क्या रहा कैसे रहा फिलाल इस वीडियो बिते हैं आप सभी का बब धन्यवाद थैंक्यू सुमच्छ जैंद बंदे मातरम